हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अपने फेसबुक का पासवर्ड कैसे चेंज करते हैं। जी हां दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो अपने फेसबुक का पासवर्ड चेंज करना तो आइए आज की इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी को जो आपका फेसबुक है आपको इसको ओपन कर लेना है। तो गाइस जैसे ही आप लोग अपने फेसबुक को ओपन करेंगे तो यहाँ से आप लोग देखेंगे राइट साइड में आपकी यहाँ पे थ्री लाइन दिखाई देगी, आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ से आपको नीचे आ जाना है और यहाँ से आपको नीचे मिलता है सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन। तो यहाँ से आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिल जाता है सेटिंग्स का। तो यहाँ से आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे ही आप लोग सेटिंग पे क्लिक करते हो तो यहाँ से आप लोग देखोगे तो आपको सबसे ऊपर मिल जाता है अकाउंट सेंटर का ऑप्शन। तो यहाँ से आपको इस पर क्लिक करना है। तो गाइस जैसे ही आप लोग अकाउंट सेंटर में आते हो तो यहाँ से आप लोग देखोगे तो आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन। तो यहाँ से आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग इसमें क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको सबसे ऊपर में ही मिल जाता है चेंज पासवर्ड का ऑप्शन। तो यहाँ से आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आप लोग जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप लोग जिस भी आईडी का पासवर्ड चेंज करना चाहते हो वो आईडी आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ से आपको उस आईडी पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपके सामने तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ से आपका पहले करंट पासवर्ड डालना है, उसके बाद यहाँ से न्यू पासवर्ड डालना है और यहाँ से आपको दोबारा से न्यू पासवर्ड डालना है और उसके बाद यहाँ से आपको चेंज पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से जो आपका पासवर्ड है वो चेंज हो जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों अगर आपका पुराना पासवर्ड याद ही नहीं है तो कैसे आपको चेंज करना है, तो उसके लिए आप लोग यहाँ पे देखोगे तो आपको मिल जाता है फॉरगेट your password का ऑप्शन। तो यहाँ से आपको इस पर क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पे जैसे ही आप लोग फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करते हो तो यहाँ से फेसबुक बनाते समय आप लोगों ने जो भी मोबाइल नंबर या जो भी ईमेल दिया था आपको यहाँ पे उस पर टिक कर लेना है। तो यहाँ पे आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पे एक ओटीपी मंगवाना होगा। तो यहाँ से आपको अगर ईमेल पे मंगवाना चाहते हैं तो आपको ईमेल पे क्लिक करना है। अगर आप मोबाइल नंबर पर मंगवाना चाहते हैं तो यहाँ से आपको मोबाइल नंबर पे क्लिक करना है। तो यहाँ से मान लीजिए कि मैं अपने फ़ोन नंबर पर मंगाना चाहता हूँ तो यहाँ से सेंड O T P S M S पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ से आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको जो ये कैप्चा दिखाई दे रहा है ये आपको यहाँ पे कैप्चा वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ से आपकी स्क्रीन पे जो भी कैप्चा दिखाई दे रहा है आपको इसे फिल कर लेना है। कैप्चा भरने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ से आप लोग देख सकते हो कि यहाँ से जो भी आपका फेसबुक में मोबाइल नंबर ऐड था उस पर आपका ओटीपी भेज दिया गया है। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो और यहाँ से आप लोग देख सकते हो कि दो अंक आपके मोबाइल नंबर का दिखाई दे रहा होगा। और यहाँ से आपको करना क्या है, उस मोबाइल नंबर पे आपका छः डिजिट का कोड आया होगा, आपको वही कोड यहाँ पे आपको डाल देना है। अब यहाँ पे आपको कोड डालने के बाद अब यहाँ से आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
तो जैसे ही आप लोग कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो, अब यहाँ से आपको न्यू पासवर्ड बनाने का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ से आप लोग जो भी न्यू पासवर्ड बनाना चाहते हो आपको यहाँ पे वो न्यू पासवर्ड बना लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपना न्यू पासवर्ड डाल देना है। तो यहाँ से आपको पासवर्ड डालने के बाद अब यहाँ से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ से जो भी आपका पासवर्ड है वो चेंज हो चुका है फाइनली। और यहाँ से दोस्तों आप लोग इसी तरीके से अपने फेसबुक का पासवर्ड इजीली चेंज कर सकते हो। तो गाइस I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।